करेंगे आएं और हम लोगों को सम्मूदित करें डिम्पल यादो जिन्दाबाच डिम्पल यादो जिन्दाबाच ताली बजा के दोनों हाथों चे चागत करिए आदर ने अध्याक्षी आदर ने रादर ने जया जी एहमाद असन जी किर्मोन नाइ नंदा जी मंच पे उपस्तत सभी समाजवादी पार्टी के नेतागर और जितने भी हमारे यूवा कारेकरता जहां पे उपस्तत है हमारे किसान भाई हमारी माताय भेने जो कम संख्या में है क्योंकि आप यूवा लोग सब आगे आगे हैं मेरा मानना है कि महलाओं को आगे जगह देनी चाहिए थी थोड़ी सी सभी नौजवान साथी, सभी पत्रकार बंदू जो आज यहां उपस्ते थे आप सभी को सबसे पहले में धन्यवाद देना चाहूंगी और विशेश रूप से कन्योच की जन्ता को धन्यवाद देना चाहूंगी जो आज यहां पर आई है और उनका अभार में व्यक्त करना चाहूंगी क्योंकि उन्होंने दो बार समाधी पार्टी को और मुझको यहां से सांसत बना के भेजा है और मैं सवश्ती हूँ जब आज मैं रमांकन भर के आई हूँ तो आप सब का आशरवाद और शुप कामनाय समाधवादी पार्टी के साथ है अब तो अब तो गटबंधन भी साथ है और जैसा कि श्री राम गुपाल चाजा जी ने कहा है जहां जहां समाजवादी प्रत्याशी खड़े होएं, वहां वहां में समाजवादी पाद्धी को जिताना है और जहां जहां बस्पा के काडिडेट्स खड़े होएं हैं, वहां वहां में बस्पा को भारी मतों से जिताना है करनोज से समाजवादियों का बहुत गहरा और पुराना रिष्टा रहा है और जो सम्मान करनोज ने मुझे को दिया है और अखलेश जी को दिया है उसका मैं अभार व्यक्त करती हूँ और यह कहना चाहूँगी कि जिस तरह इस छेत्र का विकास लगातार पिछले 15-20 सालों में होता आया है आगे भी 15-20 सालों तक होता रहेगा अब जितनी हमारी थोड़ी बहुत मातायां मौझूद है और जितने भी लोग यहाँ पे हैं जिनके बच्चे हैं तो मैं पूछना चाहूँगी यहाँ पे जितने भी लोग भरस्त हैं क्या क्या क्योंकि मैं खुद एक माह हूँ तो मैं पूछना चाहूँगी कि आप लोग कि अपने बच्चों को चौकितार बनाना चाहते हैं आज ही कल ही UPSC का रिजल्ट आया है ठीक हमें इस तरह की हमें इस शान शान कल ही UPSC के रिजल्ट आये हैं और हम जानते हैं कि हमारे बच्चे अजिकारी बनने जा रहे हैं तो जो लोग मानते हैं कि देश के वो हर बच्चे को चौकितार बनाना चाहते हैं तो मैं कहना चाहूँगी वे सरासर गलत है हमें चाहिए एक अच्छी सरकार को चाहिए कि वो शिक्षा की तरफ बच्चों के ध्यान दे उन्हें ऐसे अफसर दें जिसे कि वो हर खुद पढ़ लेके अपने पैरों में खड़े हो सके और इसी के साथ 2017 में जब नोट बंदी हुई थी तो कहा गया था कि इससे आतंगवाद खतम हो जाएगा नकसलवाद खतम हो जाएगा, काला धन खतम हो जाएगा लेकिन आद सबसे जादा अगर आतंगवाद कश्मीर में है और रोज हमारा एक नौजवान रोज हमारा एक जवान, फौष का जवान रोज एक शहीद हो रहा है तो ये मैं समझती हूँ, ये मौजूदा सरकार की नाकामी है, कि रोज पुल्वामा की घटना बहुती दुखदाईग थी, लेकिन पुल्वामा की घटना के बाद भी लगातार हमारे जवान वहाँ पे शहीद हो रहे हैं, लगातार आतंगवात बर रहा हैं, और मौजूदा स महिलाओं के साथ लगातार उत्तर परदेश में अपराद बढ़ रहे हैं, 2017 से आज 2019 है, इस सरकारों ने, ना केंदर की सरकार ने, और ना राज्य की सरकार ने कुछ किया है, और लगातार, और कल तो मत्रुआ की घटना ही आप जानते होंगे, कि सरक महिला कॉंस्टेबल के पर तिजाब डाल दिया गया, उसको जुलसा दिया गया, तो ऐसी नाकारा सरकार को मैं समझती हूँ, हम सब मिलके हटाने का काम करेंगे, और एक और इस देश को एक नई दिशा और एक वातावरन देने का काम करेंगे, और जूटे वादो वाली सरकार कब जाने का समय आ गय है मैं आप सभी से पूरी उमीद करती हूँ मुझे पूरी उमीद है कि इस बार ज्यादा से जादा लोग आप वोट बटन दबाके समाजवादी पार्टी को विजयी वनाएंगे और मैं विशेश धन्यवाद देना चाहूंगी मैं विशेश धन्यवाद देना चाहूंगी मायवती जी का और शसी संद्रम इश्रा जी का जो आज यहां पर आप आए हैं अपना समय निकालके यहां पर आके हमारे कारणवक्रम में आपने उपस्तिती दी है मैं आपका अभार और धन्यवाद देती हूँ और आप सभी का जो सुबह से आप रुके हैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद अब हम समाजबादी पार्टी के राष्टी अद्दक्स हम सब के करोनों नौजबानों किसानों के मसिया माननी अकलेस यादो जिसे अन्रूत कर रहे हैं अकलेस यादो